प्रेंट्स आज मैं एक ऐसी चाय बनाऊँगा जिसे बनाने में मुझे तक्रीबन एक साल से जादा लग गया जी हाँ जुबान नहीं फिसल रही पैर बेसक फिसल जाएं जुबान नहीं फिसल नहीं चाहिए हाँ मुझे तुलसी और एलोवेरों को एक ही गमले में उगाने के लिए एक साल से जादा का वक्त लग गया जिसकी मैं चाय बना रहा हूँ तुलसी में एलोवेरों के वह सारे गुणा आगे जो होने चाहिए बहुत ही चमत कारी चाय तो आईए शुरू करते हैं यह मैंने कुछ समाल लिया है जो डिस्क्रिपिशन में भी आपको असाने से मिल जाएगा अच्छी क्वालिटी की चाय की पत्ती आइस क्यूब यानि बर्फ के टुकुडे तुलसी के ताजा पत्ते एक लोग दो इलाइची काली मिर्च और मिश्री फ्रेंट्स चिन्नी की बजाए मिश्री का इस्तेमाल कर रहा हूँ देखिए बहुत ही प्यारी आवास तो पतिले में हम बर्फ डाल देंगे उसके बाद इसको अच्छी तरह से दो से तीन उबाला आने तक पानी की शेप में आने तक का इंतजार करेंगे उसके बाद साधारन पानी यानि मिनरल वाटर इसमें हम डालेंगे और अच्छी तरह से इसको उबलने देंगे उबलने देए बहुत ही बड़िया देखिए कुछ इस तरह अच्छी तरह उबलने के बाद हम इसमें यह तुलसी के पत्ते इलाईची बगरा इसमें डाल देंगे और अच्छी तरह से उबलने देंगे जितना आप उबालेंगे उतना ही जो पत्तों का रस है वह सब पानी में मिल जाएगा चमच की साहिता से आप इसे अच्छी तरह मिलाएं बहुत ही बड़िया बहुत ही प्यारी खुश्बु आ रही है उसके बाद हम इसमें चाई की पत्ती डालेंगे लगबग एक से डेड़ मिनिट तक फिर उबलने दें इसे कितना प्यारा रन और महक का तो जवाब ही नहीं चाहिए लगबग हमारी तयार है ये हमने मिश्री लिए है फ्रेंट्स ये धागे वाली मिश्री होती है देखे कुछ इस तरह इसके हम छोटी छोटी टुकुड़े कर लेंगे ताकि चाहे में गुलने में आसानी हो चाहे का पानी हमारा तयार है बहुत ही चमतकारी चाहे लाबधायक तो है आप इसके एक सब्ता में ही चमतकार का अनुमान असानी से लगा पाएंगे उसके बाद हम इसमें हमारी मिश्री जो छोटे छोटे टुकुड़ों में हमने कर दी थी उसको डालेंगे अच्छी तरह मिलाएंगे देखिए पानी भी कुछ कम हो गया है भाब के रूप में उड़ गया है और इतना होना ही चाहिए उसके बाद हम इसमें डालेंगे हमारा दूद दूद पतला ना हो जैसा प्राकिर्तिक अवस्था में होता है वैसा ही हो अच्छा उबाल आने दे फिर इसे एक डेड़ मिना निट तक फिर उबाले बहुत ही बढ़िया और चाहे हमारी तयार है देखिए ज़्यादा समय भी नहीं लगा उसके बाद हम इस चाहे को किसी दूसरे बरतर में कप में या केटली हो उसमें डालने बहुत ही प्यारी खुश्बू आप एक बार बनाएंगे तो इसका स्वाद इतना ज़्यादा है कि आप लगबग दो बार तो कम से कम एक दिन में इसे पिएंगे ही और वैसे भी इसे कभी भी सुबे दोपैर शाम कभी भी पी सकते हैं बहुत ही बढ़िया उसके बाद हम एक कप लेते हैं उसमें इस चाहे कर डालेंगे आप किलास में पीना प्रसंद करें तो उसमें भी डाल सकें डाल सकते हैं और देखिए थोड़ा उपर करके डालें जहाग बनते हैं तो चाहे देखने में बहुत सुहानी लगती है और इसका सेवन करें आप इसके साथ बिस्किट, स्नेक्स वगरा कुछ भी ले सकते हैं तो दोस्तों आपको ये रेसिपी कैसी लगी बताना मुझे और मिलते हैं बाद में अगली बिरेस देखिए लिए